आप कितने भी अच्छे इंसान क्यों नहों, आप किसी न किसी के कहानी में बुड़े जरूर होते हैं, कोईला और मनुष्य दोनों की जलन तब सांत होती है, जब वो स्वैंग राक हो जाए, किसी को बांध सकूँ, ये हक तो नहीं है मेरा, खुद को आजाद कर लूँ, ये फ रूपनों दिकाई जाए, तो अक्सर तक्रार की सिलन उनमें घर बना लेती है, आर्थिक इस्थिती कितनी भी अच्छी हो, जीवन का सही आनंद लेने के लिए, मानसिक इस्थिती का अच्छा होना जरूरी है, जीवन में तीन चीजे जरूर हासिल करे, विश्वास, संतोस और स्वास्त, क्योंकि विश्वास सबसे अच्छा संबंध है, संतोस सबसे बड़ा धन है, और स्वास्त सबसे बड़ा उपहार है, अगर कोई आपका दिल दुखाए, तो बुड़ा मत मानना, क्योंकि जिस पेर पर अधिक मीठे फल होते हैं, उसको सबसे अधिक पत्थर पड़ते हैं, उम्मीद कभी संसार से नहीं, बलकि संसार को रचने वाले से रखनी चाहिए, जिसने अपनों को बदलते देखा है, वह जिंदगी में हर परिष्थिती का सामना कर सकता है, जजबात वहां जाहिर करो, जहां उसकी कदर हो, क्योंकि आख से गिरा आसू भी लो कराना होगा, अच्छाई करते वक्त, बदले में कोई उम्मीद मत रखो, क्योंकि अच्छाई का बदला इंसान नहीं, इस्वर देते हैं, कर्म कोई भी करो, लेकिन हमेशा एक बात याद रखो, कि परमात्मा हमेशा ओनलाइन है, जिंदगी एक प्रती ध्वनी है, सब प्रतूर आएगा, जब घड़ी दूसरे की होगी, लेकिन समय आपका होगा, प्रेम एक ऐसा अनुभव है, जो मनुष्य को कभी हारने नहीं देता, और ग्रिना एक ऐसा अनुभव है, जो मनुष्य को कभी जीतने नहीं देता, कल एक इनसान रोटी मांग कर ले गया, और कर दूरो की दूआएं दे गया, पता ही नहीं चला कि गरीब वो था कि मैं, जिस घाव से खून नहीं निकलता, समझ लेना वो जक्म किसी अपने नहीं दिया है, खुशियाग तकदीर में होनी चाहिए, तस्वीर में तो हर कोई मुश्कुराता है, आप और तुम में बहुत फ तो समसान में ही होगी, अपनी अच्छाई पर इतना भरोसा रखो, कि जो भी तुमें खोएगा, यकीनन एक दिन रोएगा, रेस चाहे गाडियों की हो, या जिन्दगी की, जीत्ते वो ही लोग है, जो सही वक्त पर गियर बदलते हैं, पिता के द्वारा डाटा गया कुत्र गुरू के द्वारा डाटा गया सिस्य, और सुनार के द्वारा पीटा गया सोना, ये सब आभूसन ही बनते हैं, नए रिष्टे ना बने, तो मलाल ना करना, पुराने रिष्टे तूट न जाए, बस इतना ख्याल रखना, जिन्दगी की हर सुबह कुछ सर्ते लेकर आती है और जिन्दगी की हर साम कुछ तजुर्वे दे कर जाती है, बात करने का मजा तो उन लोगों के साथ आता है, जिसके साथ बोलने से पहले कुछ सोचना ना पड़े, पहाडों की तरह खामोस है, आज कलके संबंद और रिष्टे, जब तक हम इधर से पुकारे नहीं, उधर स आवाज ही नहीं आती, जिन्दगी में पड़ाया कोई नहीं होता, ये सिर्फ मन का वहम है, भरोसा रुका, तो इनसान पड़ाया, और सांसे रुकी, तो सरीर, मतलबी रिस्ता कोईले की तरह होता है, जब गर्म होता है, तो हाथ जला देता है, जब धन्डा होता है, तो सफाई से बोलते हैं उम्र भर इंसान यही भूल करता रहा धूल चेहरे पर थी और आइना साफ करता रहा कुछ लोग जिंदगी होते हैं कुछ लोगों से जिंदगी होती है और कुछ लोग होते हैं तो जिंदगी होती है मुह की बात सुने हर कोई दिल के दर्द को जाने कौन सोड़ गुल के बाजारों में खामोशी को पहचाने कौन खुद में जाकने का साहस होना चाहिए दूसरों की सिनाक्त में तो हर सक्स माहिर होता है जिन्दिगी में जब भी आप तूटने लगो तो सबर जरूर रखना क्योंकि जो विखरता है वही निखरता भी है चाह और चडित्र जब भी गिरता है तो वह ऐसा दाग लगाता है कि धोने से भी नहीं जाता है फुसिया तो पराई होती है, सब में बाट दी जाती है दर्द सिर्फ अपने होते हैं इसे दिल में रखने परते हैं मौन किसी इनसान की कमजोरी नहीं बल्कि उसका बड़पन होता है वरना जिसको साना आता है उसको कहना भी आता है ना तेरी सान कम होती ना रुतबा घटा होता कास जो गुशे में कहा वही हस के कहा होता